जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डेली शाम 6:30 PM पे आपके लिए मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए एक बिल्कुल शानदार और महत्वपूर्ण क्लास इस चैनल पे अपलोड किया जाता है। तो इस सीरीज में जो आपका औफीशियल मॉडल पेपर आया है बिहार बोर्ड के तरफ से, उस मॉडल पेपर के सही आंसर की हम लोग चर्चा कर रहे हैं। डेली आपके लिए एक एक मॉडल पेपर का क्लास होगा और आसानी से हम लोग ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों प्रश्न की चर्चा करेंगे सभी विषय का, चाहे आपका मैथ है, हिंदी, संस्कृत, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान। और जैसे सामाजिक विज्ञान के 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न की हम लोग चर्चा कर चुके हैं। चलिए एक एक प्रश्न का आंसर देने के लिए तैयार हो जाइए। यहाँ पे देख रहे हैं 2022 का ऑफिशियल मॉडल पेपर है साइंस का। पूरे एक वीडियो क्लास में अंत तक बने रहिएगा। 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न को हम लोग समाप्त कर देंगे। अगर आपका पीछे का कोई भी क्लास छूटता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देखिएगा। और मॉडल पेपर के लिए मैंने आपको एक प्लेलिस्ट बना दिया है, मॉडल पेपर 2022 के नाम से देखिएगा, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट में आपको जो भी क्लास आएगा इस पूरे मॉडल पेपर का, जितना भी आपका मैट्रिक का सब्जेक्ट है उसको क्रम से अपलोड कर दिया जाएगा, ताकि वहां से आप कभी भी जाकर आपका जो भी क्लास छूटता है तो वहां से जाकर आप कवर कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, वहां से भी क्लास एंड होने के बाद आप देख सकते हैं। ऐसे 80 ऑब्जेक्टिव वाला मॉडल पेपर है और जो भी छात्र इस चैनल से बहुत पहले से जुड़े हैं उनको मालूम है कि कितना हम लोग क्लास 80 ऑब्जेक्टिव वाला मॉडल पेपर है बिल्कुल इसी तरह इंग्लिश हिंदी में लेकर चर्चा कर लिए थे, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। मैं बोलता हूं आपको एग्जाम में 40 प्रश्न ही बनाना है। अगर जो भी इस चैनल के सभी क्लासेज आप देखें छात्र, उनका 40 से अधिक तो हम लोग के क्लास से प्रश्न है, तो आपको 40 ही बनाना है। चाहे पूरा 80 का 80 लड़ जाए तभी आपको 40 ही बनाना है, 40 लड़ेगा तभी आपको 40 ही बनाना है। तो अब आगे आपको पता चलेगा। एक एक प्रश्न को पढ़ते चलिएगा, आंसर देते चलिएगा, नहीं मालूम है तो याद करते चलिएगा, क्योंकि आपके क्लास का ये भी प्रश्न है। कह रहा है पौधों में जनन अंग कहाँ पाए जाते हैं। बिल्कुल आसान टाइप प्रश्न है। जो भी छात्र कह रहा है कि सर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, पुष्प में, फूल में, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। आंसर जरूर दीजिएगा, इससे पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस स्तर की है। दूसरे नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण का क्रिया होता है। सोचिए इससे आसान प्रश्न क्या पूछ सकता है, हरे पौधों में। बिल्कुल सही, ऑप्शन डी इसका सही आंसर याद रखना है। तीसरे नंबर प्रश्न की बात करें सर तो प्रश्न आपसे कह रहा है प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन किससे बाहर निकलता है। सीधे सीधे हम लोग के क्लास से प्रश्न है, जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करते चलिएगा। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन किससे बाहर निकलता है, तो हम लोग कितना बार चर्चा किए हैं सर, जल से, H2O से, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर करेंगे। 40 से ज्यादा प्रश्न आप जानते होंगे क्योंकि हम लोग काफी मॉडल पेपर किसी तरह इंग्लिश हिंदी में 80 ऑब्जेक्टिव वाले मॉडल पेपर की चर्चा कर चुके हैं, तो आपको अंत में जरूर बताना है कि आपका कितना प्रश्न का आप सही सही जवाब दे पाते हैं। चौथे नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि जठर ग्रंथियां कहां पाई जाती है, क्लास से प्रश्न है, बिल्कुल सही। ऑप्शन भी मैं देख रहा हूं काफी विद्यार्थी कमेंट करें, आमाशय में, आपका आंसर बिल्कुल सही है। 5 नंबर प्रश्न की बात करेंगे सर, प्रश्न अपने से कह रहा है कि ग्लाइकोलिसिस की क्रिया कहां संपन्न होती है, तो याद रखेंगे ग्लाइकोलिसिस की क्रिया कोशिका द्रव्य में संपन्न होती है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। छठा नंबर प्रश्न पढ़िए और आंसर देने का प्रयास कीजिए। और यहाँ पे एक बात और समझिएगा कि जो भी आंसर बताया जा रहा है वो बिल्कुल 100% सही है। अगर आपको किसी भी प्रश्न पे डाउट है तो अपना बुक खोलकर आप देख सकते हैं। हाँ, गेस गाइड से अगर आप याद किए होंगे तो गेस गाइड में काफी उत्तर गलत भी देता है, लेकिन जो आपका ओरिजिनल बुक है उससे आप आंसर मिलाइएगा। जो भी मैं आंसर बता रहा हूँ आंसर में आपको गारंटी दे रहा हूँ 100% सही है, क्योंकि जो आपका टेक्स्ट बुक है NCERT का उससे आंसर का सत्यापन करके तब आपके लिए अपलोड किया जा रहा है, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो, क्योंकि औफीशियल model paper है। कह रहा है छठा नंबर प्रश्न की इथाइल अल्कोहल किस प्रकार के शोषण से बनता है सर? तो काफी विद्यार्थी सही सही आंसर कमेंट करें, अवायवीय, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। 7 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है? आपको बताना है, ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है कि इसमें से सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन होगा, तो पिट्यूटरी ग्रंथि है, ऑप्शन बी सही आंसर करना है। कह रहा है पौधों के वायवीय भाग से जल के ह्रास की क्रिया क्या कहलाती है? तो यही तो होता है वाष्प उत्सर्जन का परिभाषा, कितना बार हम लोग पढ़े हैं, ऑप्शन बी सही आंसर आपको करके आना है। 9 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि घेंघा रोग पनपता है। बिल्कुल बउआ टाइप प्रश्न है, किसी भी छात्र का आंसर गलत नहीं आना चाहिए। कह रहा है घेंघा रोग क्यों पनपता है सर? तो आप पढ़े आयोडीन का जब कमी हो जाता है तो क्या होता है, घेंघा रोग, तो ऑप्शन सी सही आंसर करेंगे। 10 नंबर प्रश्न की बात करें सर, तो प्रश्न अपने से कह रहा है कि रक्त में हल्के पीले रंग के चिपचिपे द्रव को क्या कहते हैं? प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि रक्त में हल्के पीले रंग का जो चिपचिपा द्रव पाया जाता है उसे क्या कहेंगे सर? प्लाज्मा कहेंगे, तो ऑप्शन ए सही आंसर करेंगे 10 का। 11 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि रक्तचाप मापने के उपकरण को कहते हैं। तो रक्तचाप ये भी सोचिए, मैं इसलिए बोला कि 40 से ज्यादा प्रश्न आपको सीधे सीधे आपको याद होगा, अगर जो भी क्लास से आया इस चैनल पे पीछे काफी मॉडल पेपर के हम लोग चर्चा किए हैं, वहां से सीधे सीधे ऑप्शन भी चेंज नहीं हुआ है। ये क्या पूछ रहा है कि ब्लड प्रेशर किससे मापते हैं सर? तो स्फिग्मोमैनोमीटर से मापते हैं, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। 12 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि वाष्पो उत्सर्जन क्रिया पाई जाती है। तो बिल्कुल आसान, वाष्प उत्सर्जन कहाँ होता है? पौधों में होता है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। 13 नंबर प्रश्न देखिए, सीधे सीधे सभी प्रश्न क्लास से है। कह रहा है निम्नलिखित में किसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? तो आप जानते हैं खुला परिसंचरण तंत्र कहाँ पाया जाता है? तिलचट्टा में, बिल्कुल सही। काफी में विद्यार्थी देखना है कि बिल्कुल फास्ट में आंसर दे रहे हैं, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। इसका मतलब है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, एग्जाम तक जो भी क्लास आता है सिर्फ महत्वपूर्ण क्लास हम लोग अपलोड करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्लास को लाइक कीजिए और जो भी क्लास आ रहा है उसे याद करते चलिएगा, आपका शानदार रिजल्ट आएगा। कह रहा रक्त क्या है? तो आप बचपन से पढ़ते आना है, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है, ऑप्शन बी सही आंसर है। 15 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि मूत्र का पीला रंग किस वर्णक के कारण होता है? सोचिए पिछले मॉडल पेपर में ही प्रश्न आया था। कह रहा है मूत्र का पीला रंग किस वर्णक के कारण होता है, तो क्या इसका सही आंसर होगा? ऑप्शन सी, जो भी छात्र कह रहे हैं कि सर यूरोक्रोम, बिल्कुल आपका आंसर सही है। 16 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन उभयलिंगी जंतु है? सोचिए सभी प्रश्न सीधे सीधे क्लास से आया है कि कौन उभयलिंगी जंतु है, तो वहां पे भी ऑप्शन डी पे था केंचुआ, हम लोग सही किए थे, उभयलिंगी यही है, तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा? Option D. आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं 17 नंबर प्रश्न, कह रहा है यूरिया रक्त में कहां से प्रवेश करता है? तो आप जानते हैं यूरिया कहां बनता है, लीवर में, तो कहां से प्रवेश करेगा? यकृत से, लीवर से, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे 18 नंबर प्रश्न। प्रश्न आपसे कह रहा है कि जैव आवर्धन प्रदर्शित करने वाला रसायन है, ये भी क्लास से प्रश्न है, तो जो भी छात्र कह रहे हैं कि सर इसका राइट आंसर है डीडीटी, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। जैव आवर्धन क्या प्रदर्शित करता है? डीडीटी।
आगे बढ़ते हैं 19 नंबर प्रश्न देखिए क्या करें, निम्नलिखित में कौन एक प्राथमिक उपभोक्ता है। उपभोक्ता के स्तर आपको पढ़ना है, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक, तृतीयक। तो उसमें पूछा है कि प्राथमिक उपभोक्ता, तो जो पहले स्तर के उपभोक्ता होते हैं शाकाहारी जीव, तो ऑप्शन बी सही आंसर करना है। 20 नंबर प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है आपसे। 20 नंबर प्रश्न भी देखिए लॉजिकल प्रश्न है, बिल्कुल कह रहा है निम्नलिखित में कौन भूमिगत जल का उदाहरण है। भूमिगत जल क्या होता है सर? Underground water. तो भूमिगत जल कौन सा होगा? कुआं में कहां से आता है भूमिगत जल, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा वेल। 21 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि प्राकृतिक चुनाव द्वारा जीवों का विकास कहलाता है। तो प्राकृतिक चुनाव का जो सिद्धांत डार्विन ने दिया था उसे हम क्या बोलते हैं? डार्विनवाद का सिद्धांत। तो ऑप्शन सी आपको सही आंसर करना है। एक एक प्रश्न को समझते चलिएगा। देखिए इससे ज्यादा प्रश्न नहीं आता है, लेकिन फिर भी आपके क्लास का प्रश्न है तो ये सभी प्रश्न आपको याद रखना चाहिए। और ये आपका टेस्ट हो रहा है तो आपके तैयारी का स्तर का भी पता चल रहा है, और यहाँ से कुछ प्रश्न आते हैं तो कोई तय नहीं है कि कौन सा प्रश्न आएगा, इसलिए हम लोग सभी प्रश्न का सही आंसर की चर्चा कर रहे हैं। 22 नंबर प्रश्न का आंसर देने का प्रयास कीजिए। करें हरे पौधे कहलाते हैं, तो हरे पौधे क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर, उत्पादक, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। 23 नंबर प्रश्न भी देखिए सीधे सीधे हम लोग जो मॉडल पेपर की साइंस का जो लेटेस्ट मॉडल पेपर चर्चा किए थे उसी से कर अंडो उत्सर्ग का कारण है। तो वहां पे देखिए क्या था, FSH हम लोग सही आंसर की चर्चा किए थे। क्यों किए थे? क्योंकि वहां पे LH नहीं था। ऐसे आपके बुक में क्या है कि अंडो उत्सर्ग के दोनों कारण है, LH और FSH। तो जब दोनों रहेगा और यहाँ पे D पे देता कि A और C दोनों या A और B दोनों, तब आप A और B दोनों करते। लेकिन इसमें सबसे प्रमुख कारण क्या होता है, पहले LH है तो ऑप्शन ए पे मिल गया, तो इसी को आपको सही आंसर कर देना है। 24 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न अपने से कह रहा है कि लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहां पाई जाती है? तो लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं अग्नाशय में पाया जाता है, बिल्कुल सही, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। 25 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण में निम्नलिखित में किसका होना आवश्यक है? तो जब थायरोक्सिन हार्मोन का संश्लेषण होता है उसमें आयोडीन का होना आवश्यक होता है, क्योंकि नहीं होगा तो फिर थायरोक्सिन हार्मोन में जब आयोडीन नहीं पाया जाता है, आप जानते हैं इसी से ऊपर हम लोग प्रश्न पढ़े थे कि घेंगा रोग की संभावना रहता है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर करेंगे। 26 नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है निस्नल कणिकाएं पाई जाती है। निस्नल कणिकाएं कहां पाया जाता है? तो 26 नंबर प्रश्न का राइट आंसर है न्यूरॉन में। कहां पाया जाता है? न्यूरॉन में, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। 27 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि मानव मस्तिष्क का वजन होता है। तो देखिए मैं बोला एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हम लोग कोई भी सही उत्तर की चर्चा कर रहे हैं, और बिहार बोर्ड भी जब आपका एग्जाम होता है उसके बाद उत्तर सही उत्तर आंसर की जारी करता है तो वो भी एनसीईआरटी के उत्तर को ही सही मानता है। तो इसलिए आपको निश्चिंत होकर जो मैं उत्तर बता रहा हूँ उसे याद कीजिएगा, बिल्कुल सही उत्तर है। कह रहा है मानव मस्तिष्क का वजन होता है, तो मानव मस्तिष्क के एनसीईआरटी के अनुसार कहता है कि 1200 से 1400 ग्राम हो सकता है, तो इसे यहाँ पे केजी में कन्वर्ट किया गया। तो देखिए ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, 1.2 से 1.4 केजी। 28 नंबर प्रश्न की बात करें तो ये प्रश्न सीधे सीधे हम लोग को जो वरदान सीरीज चल रहा था उसमें जो हम लोग मॉडल पेपर की चर्चा कर रहे थे वहीं से प्रश्न है। करा निकट दृष्टि दोष अथवा दूर दृष्टि दोष के निवारण हेतु प्रयुक्त लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो ये प्रश्न हम लोग उस टॉपर सीरीज में भी चर्चा किए थे, वहां पे भी आंसर था ऑप्शन डी पे वास्तविक और उल्टा, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है।
आगे बढ़ते हैं, 29 नंबर प्रश्न देखते हैं। कह रहा है साइड मिरर के रूप में निम्नलिखित में कौन प्रयुक्त होता है। बिल्कुल आसान टाइप प्रश्न है, आप जानते हैं साइड मिरर के रूप में किसका उपयोग करते हैं, उत्तल दर्पण। ऑप्शन ए आपको सही आंसर कर देना है। 30 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि अवतल लेंस द्वारा प्राप्त प्रतिबिंब होता है। अवतल लेंस में देखते हैं आप आभासी प्रतिबिंब बनता है, सीधा छोटा, तो इसलिए इसका राइट आंसर आपको क्या कर देना है, ऑप्शन डी इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं 31 नंबर प्रश्न की। तो 31 नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, ऊर्जा का एसआई मात्रक। बिल्कुल आसान टाइप प्रश्न है। ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है, जूल होता है। बिल्कुल सही, ऑप्शन ए आपको सही आंसर याद रखना है। आगे 32 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। 32 नंबर प्रश्न भी हम लोग के वरदान सीरीज से ही आ गया है। बिहार टॉपर सीरीज में भी इस प्रश्न की हम लोग चर्चा किए थे कि आकाश का नीला रंग होना किस परिघटना का परिणाम है। तो आप जानते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट जो होता है, प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, उसी के कारण आकाश क्या दिखाई देता है, नीला रंग का दिखाई देता है। तो ऑप्शन बी सही आंसर है। 33 नंबर प्रश्न तो बिल्कुल बउआ टाइप प्रश्न है, आसान प्रश्न है, इसका आंसर आपको गलत नहीं करना है। कह रहा है सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि का न्यूनतम दूरी, तो न्यूनतम दूरी पूछा है तो 25 सेंटीमीटर, वहीं पर अधिकतम पूछता तो अनंत ऑप्शन में रहता तो अनंत आंसर कर देते। 34 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि एक उत्तल लेंस का फोकसांतर 25 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता, तो लेंस की क्षमता हम किसमें नापते हैं, डायोप्टर में। डायोप्टर कहां से चेंज करते हैं, मीटर से, तो 50 सेंटीमीटर है, इसको मीटर में बदलिएगा तो 1/2, और आप जानते हैं क्षमता क्या होता है तो 1 बट्टा में एफ, तो 1 बट्टा फिर हो जाएगा और 2 ऊपर है नीचे भाग में तो ऊपर जाकर गुना में तो क्या हो जाएगा 2 डायोप्टर, और उत्तल लेंस है ये भी आपको देखना है तो प्लस में हो जाएगा, प्लस 2 डायोप्टर, 34 का राइट आंसर हो जाएगा। 35 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, ये भी प्रश्न आप जानते होंगे। कह रहा है कि एक प्रिज्म कितने सतह से घिरा होता है सर, तो 5 सतह से घिरा होता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। 36 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है, ये भी प्रश्न हम लोग चर्चा किए थे, कितना बार पढ़े हैं इस प्रश्न को। कह रहा है अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो आप जानते हैं अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में पक्षांबी पेशियों द्वारा परिवर्तन किया जाता है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर करेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 37 नंबर प्रश्न। प्रश्न आपसे कह रहा है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है सर, तो चाहे प्रकाश का अपवर्तन पूछे या परावर्तन, आप जानते हैं दोनों ही आज के लिए प्रश्न पूछ रहा है, लेकिन बिल्कुल आसान टाइप प्रश्न है। दो नियम होते हैं, ये आपका पिछले मॉडल पेपर में भी था, इस मॉडल पेपर में भी है, उसके साथ साथ सेंटअप एग्जाम में भी था, उसके साथ साथ आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम जो पिछला हुआ था 2021 का उसमें भी था। तो ये प्रश्न बिल्कुल आसान है आपसे, लेकिन हर साल पूछा जा रहा है तो इसको आपको गलत नहीं करना है। परावर्तन या अपवर्तन दोनों का दो ही नियम आप पढ़े होंगे। 38 नंबर प्रश्न कह रहा है कि फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है, तो फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक क्या होता है, उत्तल लेंस, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। 39 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, ये भी देखिए 39 नंबर प्रश्न भी वरदान सीरीज का जो आप लोग क्लास कर रहे थे उसी से प्रश्न है। कर यदि एक किरण अवतल दर्पण पर लंबवत आपतित होता है तो परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगा। क्या कह रहा है कि अवतल दर्पण पर लंबवत कोई किरण आपतित हो तो परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगा, फोकस से। कहां से गुजरता है, फोकस से। ऑप्शन ए सही आंसर करना है।
40 नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, ये सभी प्रश्न देखिए जो भी आ रहा है सभी प्रश्न हम लोग का चर्चा कर चुके हैं। कह रहा है कि यदि एक प्रिज्म से एक वर्णी किरण गुजरे तो इसका नहीं होगा, उसका क्या नहीं होगा। देखिए क्या पूछा है, क्या नहीं होगा, तो एक वर्ण का किरण है अर्थात उसमें कोई भी सात रंग जब रहता है तभी आप जानते हैं उसका वर्ण विक्षेपण होता है, लेकिन इस पर एक ही वर्ण का किरण है तो उसका वर्ण विक्षेपण होगा नहीं होगा, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर कर देना है। एग्जाम में देखिए आपको 40 ही प्रश्न बनाना है, लेकिन इसमें से हम लोग सभी प्रश्न की चर्चा करेंगे 80 तक का, क्योंकि कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है और पूछे या नहीं पूछे, लेकिन सभी क्लास 10th का ही ये प्रश्न है तो आपको इसका उत्तर मालूम होना चाहिए। 40 नंबर प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि पवन विद्युत जनित्र में कुंडली को घुमाने का काम कौन करता है। तो कुंडली को घुमाने का मूलतः काम कौन करेगा, क्योंकि पवन विद्युत जनित्र है तो गतिमान हवा जो आता है वही पवन विद्युत जनित्र के कुंडली का घुमाने का काम करता है, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। 42 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कर रहा है कि कांच की अवतल लेंस की वायु में शक्ति होती है। कांच का कोई अवतल लेंस है तो उसका वायु में शक्ति क्या होगा, यही पूछा है, तो निगेटिव होता है, हवा में क्या होता है ऋणात्मक, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। 43 नंबर प्रश्न भी अपवाद से है, इसका भी आंसर आपको गलत नहीं करना है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नांकित में कौन विद्युत का सुचालक है। आप जानते हैं विद्युत का सुचालक क्या होता है, ग्रेफाइट, तो ऑप्शन बी सही आंसर है। धातु अधातु का अपवाद से प्रश्न था, ऐसे सभी प्रश्न हम लोग क्लास में पढ़े थे। कह रहा है वक्रता त्रिज्या 1 मीटर के अवतल दर्पण की फोकस दूरी। आप जानते हैं वक्रता त्रिज्या के आधा होता है फोकस दूरी, और यहाँ पे मीटर में और सभी ऑप्शन देखिए मिलीमीटर सेंटीमीटर, तो मीटर को सेंटीमीटर में बदल दीजिएगा तो 100 सेंटीमीटर और उसमें आधा 2 से भाग कर देंगे तो 50 सेंटीमीटर, ऑप्शन बी सही आंसर करना है। 45 नंबर प्रश्न की बात करें तो ये भी प्रश्न हम लोग के वरदान सीरीज से जो लेटेस्ट मॉडल पेपर की चर्चा किए थे साइंस का, तो उसी से प्रश्न छापा है। कह रहे सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हुई किरण अभिलंब से क्या होता है, तो अभिलंब से दूर, क्योंकि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रहा है तो अभिलंब से दूर हो जाएगा, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर करना है। 42 नंबर प्रश्न की बात करेंगे सर तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति, तो ये भी बिल्कुल आसान प्रश्न है, जनित्र, अर्थात कि जो इलेक्ट्रिक जनरेटर होता है उसे हम क्या बोलते हैं, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति। और वही पूछता है विद्युत धारा किससे मापते हैं, तब आंसर आप क्या करते हैं, ए मीटर, कोई कंफ्यूजन नहीं। 47 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, ये भी प्रश्न हम लोग के क्लास से ही है। कह रहा है ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत है, ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत क्या होता है, कोयला, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। देखिए मैं इसीलिए बोल रहा हूं कि क्लास है क्योंकि दो तरीका होता है पढ़ने का। एक होता है कि मैं आपको मान लीजिए 5000 ऑब्जेक्टिव करा दिया पूरा आपके साइंस से, और सोचिए अगर आप एनसीईआरटी का बुक पढ़ते हैं तो उसमें भी 5000 ऑब्जेक्टिव नहीं है, तब मैं आपसे कह रहा हूं कि सारा हम लोग क्लास है तो उसे हम लोग लड़ना नहीं बोलते हैं, क्योंकि वो प्रश्न नहीं लड़ा है, वो तो कोई भी विद्यार्थी आप 5000 ऑब्जेक्टिव पढ़ लेगा तो वहां से प्रश्न आ ही जाएंगे। लेकिन इस चैनल पर क्या होता है कि आप देखते हैं कि डेली मात्र एक क्लास आता है ताकि आपका नोट्स जो है भारी नहीं हो, मैं शुरू से बोलता हूं, लेकिन आपके लिए यूनिक क्लास आता है तो चंद प्रश्न आपके लिए बताया जाता है और वहां से सब प्रश्न आ गया तो ये बहुत बड़ी बात होता है। ये तो डेली मैं आपको 1000 क्वेश्चन बताऊं और वहां से प्रश्न आता तो मैं भी नहीं बोलता, क्योंकि उससे बाहर तब क्या आएगा, उतना तो बुक में भी प्रश्न नहीं है। तो बुक से भी कम प्रश्न इस चैनल पर आपके लिए अपलोड किया जाता है ताकि आप कम प्रश्न याद करें और उससे सीधे सीधे प्रश्न आए। और फिर भी देखिए मात्र एक क्लास डेली होता है, 40 प्रश्न 50 प्रश्न की हम लोग चर्चा करते हैं और उसमें भी सभी सब्जेक्ट का गैप कर करके हम लोग पढ़ते हैं।
तब भी देखिए वहां से कितना ज्यादा प्रश्न आया। तो यही होता है तगड़ा गेस कि जहां से सीधे सीधे प्रश्न आए और कम प्रश्न हम लोग को याद करना पड़े। तो 47 का ऑप्शन सी था। 48 नंबर प्रश्न भी देखिए सीधे सीधे हम लोग के क्लास से प्रश्न है। कह रहा है कांच की एक समानांतर पट्टिका पर श्वेत किरण तिरछी आपतित होती है, निम्नांकित में प्रथम अपवर्तन के साथ क्या होगा? तो श्वेत किरण है तो जैसे ही उसका प्रथम अपवर्तन होगा वैसे ही क्या हो जाएगा, विक्षेपण। 50 नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है हमारे घर में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह है, हमारे घर में आप जानते हैं 220 वोल्ट की प्रत्यावर्ती धारा आता है, ये भी प्रश्न हम लोग पढ़ चुके हैं, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। तो मॉडल पेपर की चर्चा से देखिए बिहार बोर्ड तैयार करके भेजा तो आपको पता चल रहा है कि कितना महत्वपूर्ण प्रश्नों की सिर्फ हम लोग चर्चा करते हैं। 50 नंबर प्रश्न कर रहा है जस्ता की परमाणु संख्या, बउआ टाइप प्रश्न है, 30, क्या हो जाएगा 30, ऑप्शन डी सही आंसर करेंगे। 51 नंबर प्रश्न भी क्लास से है सर, देखते देखते आपको आंसर कमेंट करना है, इसमें आपको थोड़ा सा भी समय नहीं लेना है। कह रहा है कि वॉशिंग सोडा का केमिकल फार्मूला, धोबिया सोडा का, तो Na2CO3 10H2O कितना बार हम लोग पढ़े हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। 52 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन प्रबल क्षारक है। दोनों प्रश्न हम लोग याद किए थे, प्रबल क्षारक, प्रबल अम्ल, इसलिए मैं बोलता हूं रटते चलिएगा। निम्नलिखित में कौन प्रबल क्षारक है, तो NaOH क्या है, प्रबल क्षारक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो ऑप्शन सी सही आंसर करेंगे 52 का। 53 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि हेमाटाइट किस धातु का अयस्क है, तो आप पढ़े होंगे जो आपका लोहा होता है, आयरन होता है, Fe, इसी का अयस्क क्या होता है, हेमाटाइट, तो ऑप्शन बी सही आंसर याद रखिएगा। 54 नंबर प्रश्न की बात करेंगे तो प्रश्न आपसे अयस्क के अशुद्धि से है। कह रहा है अयस्क में तरह तरह के अशुद्धि हम लोग को पढ़ना है बुक में, तो वहीं कह रहा है कि सल्फाइड अयस्क का सांद्रण निम्नांकित में किस विधि द्वारा होता है। सल्फाइड अयस्क का सांद्रण जो होता है होता है फेन उत्प्लावन विधि से, तो ऑप्शन डी सही आंसर करना है। 55 नंबर प्रश्न भी हम लोग क्लास से ही है, कह रहा है अभिक्रिया 2ZnO plus O2 2ZnO किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये देखिए संयोजन अभिक्रिया, लेकिन संयोजन यहाँ पे है नहीं है, तो इसलिए कौन सा अभिक्रिया है, ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो उपचयन हो जाएगा, ऑक्सीडेशन, ऑप्शन ए सही आंसर करेंगे। 56 नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो ये भी बिल्कुल आसान लेकिन क्लास से ही प्रश्न है। कह रहा है ग्लूकोज का आणविक सूत्र, तो आप बचपन से पढ़ते हैं C6H12O6 क्या होता है, ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र, तो ऑप्शन बी सही आंसर करना है। 57 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि अम्ल का जलीय विलयन आप जानते हैं विद्युत का चालन करता है। वही पूछा है कि अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन क्यों करता है, क्योंकि अम्ल जल में घुलकर क्या देते हैं, H+ ion, अर्थात कि आयनित हो जाते हैं, तो ऑप्शन सी सही आंसर करेंगे। 58 नंबर प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न आपसे कह रहा है कि लिथियम के बाह्यतम सेल में, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से प्रश्न है, क्या पूछा है कि लिथियम के जो बाह्यतम सेल होता है, आउटर मोस्ट सेल होता है, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन विद्यमान रहेंगे, तो लिथियम कितना होता है 3, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख दीजिएगा 2 और 1, पहला में 2 और बाह्यतम में क्या हो जाएगा 1, तो ऑप्शन ए सही आंसर करेंगे। 59 नंबर प्रश्न की बात करते हैं, ये भी प्रश्न सीधे सीधे आप पहले मैं आपको याद करा चुका हूं, अगर आप याद करे होंगे तो पिछले क्लास में प्रश्न आया था।
कि आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व तो क्या होता है? हीलियम, बिल्कुल सही, शून्य समूह में इसी को ही रखा गया है, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। 60 नंबर प्रश्न की बात करेंगे तो ये भी प्रश्न देखिए ऑप्शन के अनुसार आपको कमेंट करना है। कह रहा है निम्नलिखित में सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व, सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट कौन है? तो फ्लोरीन, ऑप्शन ए सही आंसर है। ये भी आपके बुक में दिया गया है। मैं शुरू में आपको बता दिया कि जो एनसीईआरटी में सही उत्तर है उसी उत्तर की हम लोग चर्चा कर रहे हैं। 61 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सी गैस मुक्त होती है? तो ये दोनों प्रश्न की हम लोग चर्चा किए थे कि कैथोड पे कौन सा गैस होता है, एनोड पे कौन सा गैस होता है। तो जो भी छात्र कह रहे हैं कि सर इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, तो आपका आंसर बिल्कुल सही। इसका मतलब है आप हर एक क्लास को ध्यानपूर्वक समझे हैं। तो जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर हाइड्रोजन होता है और एनोड पर क्या होता है? ऑक्सीजन। तो कैथोड पूछा है तो ऑप्शन सी आपको सही आंसर करना है। 62 नंबर प्रश्न देखिए आपसे क्या करा, हमारे शरीर का पीएच मान क्या होता है? तो आप जानते हैं हमारा शरीर जो है सामान्य रूप से 7.0 से लेकर 7.0 से लेकर 7.8 पीएच वैल्यू के बीच अच्छा से काम करता है, इसी रेंज के बीच। तो ऑप्शन सी सही आंसर कर देना है। 63 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नांकित यौगिकों में कौन अम्ल है? सोचिए इससे आसान प्रश्न क्या हो सकता है। H2SO4 क्या है? अम्ल है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी सही आंसर है। 64 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है उसी चैप्टर से, अम्ल क्षारक और लवण चैप्टर से, कि निम्नांकित में कौन संश्लेषित सूचक है। यहाँ पे देखिए क्या कर रहा है, कौन संश्लेषित सूचक है, तो मेथिल ऑरेंज, ऑप्शन सी सही आंसर है। मॉर्निंग के क्लास में मैंने आपको बताया था कि मॉडल पेपर क्या क्या इशारा कर रहा है, तो उसमें भी मैंने आपको बताया था कि टेक्स्ट बुक अर्थात कि जो आपका विज्ञान, सोशल साइंस, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, इंग्लिश का जो भी आपका बुक है मैथ का, उसमें से बीच से प्रश्न उठाकर पूछा जा रहा है। तो लाइन बाय लाइन देखिए सभी प्रश्न पूछा गया चैप्टर के बीच में से, तो आपको पूरा बुक का चैप्टर बचे हुए समय में जरूर रिवीजन कर लेना है, एक बार लाइन बाय लाइन पढ़कर समझिएगा, आपका रिवीजन भी होगा, रिजल्ट भी शानदार आएगा, क्योंकि उसी रूप में प्रश्न आ रहा है। 65 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न आपसे कह रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके क्या बनाता है। बिल्कुल आसान टाइप प्रश्न है, कार्बोनिक अम्ल बनाता है, ऑप्शन सी सही आंसर करना है। 66 नंबर प्रश्न की बात करेंगे, कह रहा है कॉपर पायराइट्स का रासायनिक संघटक। तो कॉपर पायराइट्स का पूछा है क्या, रासायनिक संगठन, ठीक है, केमिकल कॉम्पोजिशन पूछ रहा है, तो CuFeS2 होता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर करेंगे। देखते हैं 67 नंबर प्रश्न, प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। पिछले जो मॉडल पेपर, जो लेटेस्ट मॉडल पेपर की हम लोग चर्चा कर रहे थे साइंस का, उसी में प्रश्न था सोना, मुक्त अवस्था में क्या पाया जाता है, सोना, तो बी सही आंसर करेंगे। 68 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। तो ये भी प्रश्न हम लोग कई बार चर्चा किए, तो एक सैंपल पेपर सब प्रैक्टिस सेट आया था बिहार बोर्ड का, उसको भी हम लोग काफी दिन पहले पढ़े थे। उसके बाद आपको वरदान सीरीज में प्रश्न मिला था, उसके साथ बिहार टॉपर सीरीज में भी ये प्रश्न था, तो वहीं पूछा है। तो ऑप्शन के अनुसार मैं बोलता हूँ इसका आंसर कमेंट करना है, क्योंकि अभिक्रियाशील धातु का एक ऐसे सारणी आपके बुक में बनाया गया है केमिस्ट्री में, तो उस ऑप्शन में देखेंगे तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु क्या मिल जाएगा आपको, Zn zinc, तो 68 का ऑप्शन ए सही आंसर है।
69 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि किसी अधातु के बाह्यतम सेल में इलेक्ट्रॉन कितना होता है। अधातु पूछा है, धातु नहीं पूछा है, तो अधातु का क्या होगा? 4 5 6 7, तो ऑप्शन बी सही आंसर है। 70 नंबर प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न आपसे कह रहा है कि पीतल निम्नांकित में किनकी मिश्र धातु है। तो पीतल आप जानते हैं कॉपर और जिंक मिलाने से बनता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर कर देना है। 71 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नांकित में कौन समावयी का उदाहरण है, आइसोमर्स कौन है। तो अगर हम लोग ध्यान से ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन सी एथिल एल्कोहल और डाईमेथिल ईथर क्या है, आइसोमोरिज्म के उदाहरण है, तो ऑप्शन सी सही आंसर करेंगे। 72 नंबर प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न आपसे देखिए IUPAC name IUPAC name से प्रश्न है, करा CH3 bond O bond C2H5 का IUPAC name क्या होगा। ये भी NCERT से कोई प्रश्न बाहर नहीं सेट किया गया, उसी का प्रश्न वहां पे बताया गया कि इसका क्या नाम है, प्रोपोक्सीमेथेन इसका नाम हो जाएगा, तो ऑप्शन बी सही आंसर करेंगे। बढ़ते हैं 73 नंबर प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है कि लोहे की अभिक्रिया भाप से कराने पर, ध्यान से देखिएगा, कह रहा है लोहा का अभिक्रिया हम किससे करा रहे हैं, भाप से, तो लोहा का कौन सा ऑक्साइड बनता है, Fe3O4 बनता है, तो 73 का राइट आंसर है ऑप्शन ए, क्योंकि लोहा का अभिक्रिया हम किससे करा रहे थे, भाप से, तो Fe3O4 याद रखिएगा। 74 नंबर प्रश्न कह रहा है कि एक तत्व की परमाणु संख्या 16 है, आवर्त सारणी में इस तत्व का वर्ग संख्या क्या होगा। तो जिस तत्व का परमाणु संख्या 16 है तो आप तत्व का नाम आपको याद होगा तो तुरंत आप कहिएगा कि ये 16 ग्रुप का सदस्य है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर कर देना है। 75 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कर रहा है कि निम्नांकित में कौन धातु तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। देखिए क्या पूछा है, नहीं करती है, ये इस पे आपको ध्यान देना है। कॉपर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, तो सी राइट आंसर है। 76 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि एक मिश्र धातु में 90% Cu और 10% टीन है, इस मिश्र धातु का नाम क्या है। तो इस मिश्र धातु का नाम क्या है, ब्रोंज है, तो ऑप्शन बी आपको सही आंसर कर देना है, क्योंकि देखिए कितना है मिश्र धातु में 90% कॉपर है, Cu है और आपका 10% टीन है, तो क्या हो जाएगा, ब्रोंज। 77 नंबर प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ प्रतिक्रिया कर बनाता है। जिंक जो है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है, यही आपसे पूछा है, तो क्या बनाता है, H2 gas उसमें निकलेगा, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। 78 नंबर प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नांकित में कौन सी धातु वायु में उच्च ताप पर गर्म किए जाने पर भी ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है, तो Ag हो जाएगा। 79 नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि अयस्क में उपस्थित अपद्रव्य, तो बिल्कुल आसान है कि अयस्क में जो अशुद्धि अपद्रव्य पाया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, गैंग बोलते हैं, तो ऑप्शन सी इसका भी सही आंसर है। 80 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में किस गुण के कारण धातुओं के तार बनाए जाते हैं। बिल्कुल कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रश्न है, हम लोग पढ़े कि धातुओं में तन्यता का गुण पाया जाता है जिसकी वजह से उनका धातुओं का तार हम लोग तार के रूप में उसे खींच सकते हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर करेंगे। आप अभी तक ये मॉडल पेपर डाउनलोड नहीं किए तो arcareerpoint.com website पे सभी मॉडल पेपर अपलोड किया गया, वहां से जाकर arcareerpoint.com search करके और ये मॉडल पेपर डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐसे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दिया हूँ, वो आपको देख लेना है कि कैसे डाउनलोड करना है और खुद से ही सभी सब्जेक्टिव प्रश्न का उत्तर लिखने का आप प्रयास जरूर कीजिएगा। और नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपका 80 में से कुल कितना प्रश्न सही हुआ है। साथ साथ इस क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।